हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। चलेगा, देखिए सबसे पहले बताते हैं, देखिए pinnacle ने एक अभी अर्थमेटिक की एक बुक लॉन्च की है, जो आज तक सन 2023 में जो भी क्वेश्चन अपडेट क्वेश्चन पूछे हैं हर एग्जाम के अंदर, उसको मिलाकर एक बुक बनाई है। बहुत अच्छी बुक है, हर competitive exam के लिए बहुत अच्छी है। हम उसका सॉल्यूशन कर रहे हैं, हम percentage पढ़ा रहे हैं। चलिएगा percentage के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम के अंदर पूछा जा रहा है बेटा। If the student multiply by a number three by four instead of three, देखिए four by three, then find the percentage error in the calculation. आपको यहाँ पूछा गया है, एक विद्यार्थी ने किसी संख्या का तीन बटा चार के स्थान पर चार बटा तीन से गुणा कर दिया तो गणना में त्रुटि परसेंट ज्ञात करिए, जो भी आपका है बेटा लगभग। तो आप बताइए, कोई नंबर्स था, इस नंबर को मल्टीप्लाई करना था हमको थ्री बाई फोर से, मगर हमने मल्टीप्लाई कर दिया फोर बाई थ्री से बेटा। तो आप बताइए यहाँ डिवाइड कौन कर रहा है फोर और यहाँ डिवाइड कौन कर रहा है थ्री, तो हम इन दोनों से मल्टीप्लाई बाई नंबर मान लें तो ट्वेल्व होगा। तो ट्वेल्व को हम ये कह सकते हैं कि थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई करना था तो कितना आना था थ्री, और थ्री थ्री जा नाइन आना था। लेकिन ट्वेल्व को उसने मल्टीप्लाई बाई कर दिया फोर बाई थ्री से, तो आप बताइए कितना आया बेटा यहाँ फोर और सिक्सटीन हो गया। तो हम कह सकते हैं जो वैल्यू सही आनी थी नौ आनी थी, और आई कितनी है सोलह, तो बढ़ा कितना है बेटा आप बता सकते हैं सात, किससे नौ से। और इसी को हम अप्रोक्सीमेट बतानी है कि percentage कितनी आई, तो सेवन बाई नाइन की आप जानते हैं कितनी समथिंग होनी चाहिए, सेवन सेवेंटी थ्री समथिंग, क्योंकि इस और तो इससे कम है सभी, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप करना है सवाल को बेटा। क्वेश्चन कहता है देखिए थ्री बाई फाइव को percentage के रूप में लिख लो, percentage में जब लिखा जाता है तो डिवाइड बाई, देखिए मल्टीप्लाई बाई किससे करते हैं हंड्रेड से, तो आप इससे डिवाइड करेंगे कितना आएगा, और वही क्या हो जाएगा आपका फोर्टी परसेंट हो जाएगा। देखिएगा ये आपका है बेटा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा यदि देखिएगा आपसे कहा है बाई का एक्स परसेंट कितना है, तो आप यहीं कह दें हम, देखिए percentage हटाएंगे नीचे क्या आएगा सौ, और दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो हम कह सकते हैं एक्स बाई बराबर कितने के होगा आपके बीस के बराबर होगा। इसी प्रकार से देखिए जेड का बाई परसेंट कितने के बराबर है, तो percentage हटाएंगे नीचे सौ आएगा और दो जीरो काट देंगे, तो हम कह सकते हैं जेड और इंटू बाई की मल्टीप्लाई कितनी आएगी फोर्टी आएगी। अब आगे कहता है आपसे पूछा है, अब दोनों देखिए एक्स और जेड के बारे में पूछा है, इनके बीच में संबंध बताइए, तो एक्स और जेड के, तो हम दोनों को मल्टीप्लाई कर डिवाइड कर दें तो बाई से बाई कट जाएगा, तो इधर भी ये डिवाइड हो जाएगा तो क्या आएगा वन बाई टू आ जाएगा, तो यहां बचेगा एक्स अपॉन जेड बराबर वन बाई टू। और जब इसको हम इधर लेके जाएंगे और इसको इधर ले जाएंगे तो टू एक्स बराबर आएगा जेड के, और यही आपसे पूछा है कि एक्स और जेड में क्या संबंध है, तो आप बताओ जेड बराबर टू एक्स, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिएगा क्वेश्चन कहता है, देखिएगा A exceed B by ten, देखिए थर्टी परसेंट और B is less than C, कितने परसेंट बेटा आपका है ट्वेंटी परसेंट बेटा, आपको दिया है ट्वेंटी परसेंट, देन ए और सी का रेशियो ज्ञात करिए बेटा आपका। कहता है देखिएगा यदि ए बी से तीस परसेंट अधिक है बेटा, तो ए जो है किससे, बी से तीस परसेंट अधिक है, तो ये बेटा सौ है तो ये कितना होगा एक सौ तीस होगा। तो हम जीरो से जीरो काटेंगे तो थर्टीन रेशियो कितना आ जाएगा टेन। अब बी जो है सी से, सी से कितने परसेंट कम है बीस परसेंट, तो ये देखिएगा सौ है तो ये कितना होगा अस्सी होगा। percentage देखिए रेशियो कितना आएगा इसका फाइव, फोर फाइव, देखिए फोर रेशियो फाइव आ जाएगा। अब आप जानते हैं देखिएगा कि बी दोनों में इक्वल होना चाहिए नहीं होना चाहिए बेटा। तो अब मैं आपसे कहूं कि यहाँ दोनों का एलसीएम कितना आएगा, चार, देखिए दस और चार, चार का बीस, इसे भी बीस बनाया जा सकता है। तो बीस बनाने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई और इसे भी बीस बनाने के लिए मल्टीप्लाई बाई टू से। तो अब यहाँ क्या आएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी, और इधर जाएगा ट्वेंटी और यहाँ ट्वेंटी फाइव। क्या बी की वैल्यू इक्वल हो गई? तो आप मुझे बताओ, तो यहाँ कह सकते हैं ट्वेंटी सिक्स रेशियो ट्वेंटी और ये किसकी होगी बेटा ट्वेंटी फाइव, ए बी और ये कौन बन गया सी। और आपसे पूछा गया ए और सी का, तो आप बताइए ए का मान कितना है ट्वेंटी सिक्स और सी का मान कितना है ट्वेंटी फाइव है। तो आप बताओ यही तो रेशियो आपसे पूछा था ट्वेंटी सिक्स रेशियो ट्वेंटी फाइव, आप आसानी से कर सकते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a class the ratio of the girls and boys thirteen ratio twelve है, find the percentage of the girls in the class बेटा। देखिएगा तो हम कह सकते हैं कि एक स्कूल में लड़के और, और लड़कियों का अनुपात कितना है, देखिएगा यहां कितना दिया है तेरह और यहां दिया है बारह। अब टोटल कितना होगा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव में से percentage जो पूछी है गर्ल्स की, तो यहां कितनी है तेरह। अब percentage निकालने के लिए मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो आप बताओ कितनी बढ़ जाएगा फोर, और थर्टीन फोर जा कितना होगा फिफ्टी टू परसेंट होगा। और यही आपसे पूछा गया था। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। उसने कहा if 45 of number is 15 less than and देखिए 70% of that number then the number is बेटा किसी संख्या का 45% उस संख्या से, उस संख्या के 70% से कितना कम है 15 है। तो हम पहले क्या मान लो नंबर से मान लो, नंबर कितना मान लो 100%, तो संख्या का कितना परसेंट 45, तो कितना होगा 45 ही होगा। उस संख्या के 70%, तो संख्या का 70% कितना होगा 70, 70 से कितना कम है 15 कम है, 70 से 15 कम है ये वाली वैल्यू। तो आप कहेंगे तो इधर क्या जोड़ दो 15, क्योंकि ये कम होगा और बराबर 70। इसको इधर ले जाइए तो आप जानते कितना आएगा 15 बराबर ट्वेंटी फाइव। अब देखिए नंबर क्या माना था हंड्रेड, तो हंड्रेड बनाने के लिए इसे चार से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, इधर भी चार से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो यहाँ साठ हो जाएगा और यहाँ कितना हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, और यही आपका नंबर हो जाएगा, क्योंकि आपने नंबर कितना माना हंड्रेड परसेंट, तो आपसे यही पूछा और यही इसका आपका आंसर हो जाएगा। मानने को आप कुछ भी मान सकते हैं, हंड्रेड मानो, एक्स मानो, वाई मानो। क्वेश्चन कहता है देखिए what percentage of day is three hours, एक दिन का कितना परसेंट तीन घंटे है, तो एक दिन का, तो एक दिन का तीन आवर्स कितना परसेंट है, तो देखिएगा सेम यूनिट होनी चाहिए, यहाँ आवर्स और यहाँ डे है, तो आप जानते हैं एक दिन में कितने घंटे होते हैं ट्वेंटी फोर, तो नीचे भी घंटे बना लिया और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड बेटा, जब सेम होगा तभी तो डिवाइड होगा। अब देखिएगा इससे इसको काटेंगे वन बाई एट आएगा, और वन बाई एट हंड्रेड में से कितना परसेंट होता है हर बच्चा जानता है, देखिएगा twelve one by two percent बेटा आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वो कहता है thirty percent of fifty percent of eighty five of the amount is कितना, फिफ्टी वन है, तो व्हाट इज द अमाउंट. किसी राशि का पिचासी परसेंट, किसी राशि का पिचासी परसेंट के देखिएगा, तो कोई राशि क्या मान लो एक्स, एक्स का कितने परसेंट, पिचासी परसेंट, percentage ऑलरेडी हटेगा नीचे जीरो आ जाएगा, और कितना परसेंट, पचास परसेंट, नीचे आप percentage हटाएंगे और तीस परसेंट बेटा बराबर कितना है इक्यावन है, तो आप जानते हैं वन बाई टू हो गया। अब ये क्या होगा, और देखिए यहाँ कितना आएगा सेवेंटी अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा, तो x का सेवेंटी अपॉन ट्वेंटी और यहाँ वन बाई टू हो गया और यहाँ थ्री बाई टेन हो गया, और बराबर कितने के फिफ्टी वन के। और आप जानते हैं सेवेंटी थ्री जा फिफ्टी वन होता है, कट जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी आएगी बेटा बीस गुणा ये उधर चले जाएंगे दो गुणा दस, और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो कितना आएगा चालीस, चार सौ रुपये बेटा। और इसका मतलब आपसे यही पूछा है राशि कितनी थी, तो फोर हंड्रेड, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कर सकते हैं, सिंपल एक छोटी सी गुणा भाग है, आप कर सकते हैं बेटा। उसने कहा देखिएगा the difference between the two numbers is thirty five of the larger number, if the smaller number is the one ninety five then larger number is बेटा दो संख्याओं के बीच का अंतर बड़ी संख्या का, बड़ी संख्या का पैंतीस परसेंट है, तो छोटी संख्या यदि एक सौ पिचानवे हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करिए। तो उसने कहा दो संख्या का अंतर था कितना बेटा, दो संख्या का अंतर बड़ी संख्या का कितने परसेंट है थर्टी फाइव, तो हमने मान लिया बड़ी संख्या कितनी है बेटा सौ परसेंट, ये कौन सी है बड़ी संख्या बेटा।
तो देखिएगा बड़ी में से छोटा घटाया जाता है, यदि 100 में से छोटी संख्या, छोटी संख्या कितनी दे रखी है एक सौ पचानवे, तो जो अंतर आएगा, जो इनका अंतर आएगा, बड़ी संख्या का कितना परसेंट है, पैंतीस परसेंट है, तो बड़ी संख्या जब सौ है, सौ का पैंतीस कितना होगा, पैंतीस परसेंट। अब देखिएगा इस पैंतीस में से यदि सौ में और पैंतीस का अंतर होगा, क्योंकि दोनों आएंगे इधर, तो कितना बचेगा पैंसठ परसेंट, और बराबर कितना हो जाएगा नाइन्टी फाइव। और आप जानते हैं कितनी बार जाएगा, थ्री बार, तो एक परसेंट बराबर कितना थ्री, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना होगा थ्री हंड्रेड आपका आंसर आ जाएगा। यही आपका क्वेश्चन का आंसर था बेटा। बता सकते हैं अगला बेटा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसने कहा इफ टेन, देखिए sixty percent of the number is added thirty six, give the value of itself then the number is. बेटा किसी संख्या के साठ परसेंट को छत्तीस में जोड़ दिया जाता है तो वही संख्या बन जाती है, तो संख्या ज्ञात करिए बेटा। देखिएगा तो किसी संख्या, तो संख्या क्या मान सकते हो आप, कोई भी नंबर मान सकते हो, पर मैं मान सकता हूं कि हंड्रेड है, हंड्रेड हंड्रेड बेटा, तो हमने नंबर्स कितना माना हंड्रेड, और हंड्रेड का साठ परसेंट कितना होता है, साठ ही होता है बेटा। उसमें कितना जोड़ा जाए, छत्तीस जोड़ा जाए, तो वो कहता है वही संख्या बन जाती जो आपने मानी है, तो हमने मानी हंड्रेड, तो बराबर क्या रख दें हंड्रेड। देखिएगा साठ परसेंट उधर जाकर घट जाएगा तो छत्तीस बराबर कितने हो जाएगा चालीस परसेंट। तो अब एक बात बताओ, यदि मैं इसे चार से डिवाइड करूं तो यहाँ नाइन आएगा और यहाँ टेन आ जाएगा, तो टेन परसेंट बराबर नाइन, तो नाइनटी कितने परसेंट के बराबर हो जाएगा हंड्रेड के। और यही आपसे पूछा था कि उसका नंबर बताइए, तो क्या हो जाएगा नाइन्टी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। सिंपल सा है, छोटा सा क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है तेरी देखिए रोजाना सत्रह सौ एम एल दूध का सेवन करती है बेटा, वह एक सप्ताह में कितने लीटर दूध पिएगी बेटा? तो ये तो एक बात बताइए, एक दिन में कितना करती है बेटा, सत्रह सौ एम एल वन डे बेटा। तो एक बात बताइए, सप्ताह में कितने दिन होते हैं, सात, सात पंजे पैंतीस, तो पैंतीस दिन में कितना होगा? तो एक सीधा सा एक मल्टीप्लाई का क्वेश्चन है, तो आप बताओ बेटा सेवेंटी एम एल और गुणा थर्टी फाइव। आप जानते हैं देखिए वन लीटर में कितने एम एल होते हैं, वन थाउजेंड, तो अब हम वन थाउजेंड से यदि मल्टीप्लाई कर देंगे तो एम एल से एम एल कट जाएगा बेटा, और लीटर में आंसर जाएगा। और देखिएगा दो जीरो से ये दो जीरो कटेंगे, तो आप बताइए सेवेंटी गुणा थर्टी फाइव अपॉन कितने के बेटा, टेन के। और जब आप इसे सोल्व करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव, और वो भी कहाँ में आएगा लीटर में, और ये लीटर निकाल लिया था आपने। तो सिंपल एक छोटा सा गुणा भाग है, मगर भैया एग्जाम में आया है।
वो कहता है देखिएगा, if A is salary is twenty percent less than B, आगे कहता है बाय now how बेटा how much percentage B is salary more than A बेटा। यदि ए का वेतन बी के वेतन से 20% कम है, मैंने आपको बार बार ये बताया है कि जब भी कंपैरिजन होगी तो एक ही फॉर्मूले का इस्तेमाल करिएगा, कम है तो एम अपॉन, कम है तो माइनस हो जाएगा और ज्यादा है तो प्लस हो जाएगा, और गुणा 100%। तब एक बात बताइए, यहाँ वैल्यू कितनी दे रखी है 20, तो ऊपर 20 रखिएगा और नीचे क्या रखिए 120 और गुणा 100%। अब देखिए जीरो से जीरो आप इसको करेंगे तो देखिए यहाँ सॉरी इसको ऐसे सीधा डायरेक्ट डिवाइड कर लेते, कोई भारी नहीं है। आप जानते कितनी बार जाएगा, 6 बार, और 100 यदि 6 में डिवाइड होगा तो हर बच्चा जानता है उसकी percentage कितनी होगी, sixteen two by three percent हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक विक्रेता है, एक विक्रेता 500 रुपए के वस्तु को खरीदता है और 550 में बेच देता है, तो परसेंट लाभ बताइए। तो इसका मतलब 500 रुपए की थी और वो कितने की बिक जाती है, 550 की। तो आप बताइए कितने रुपए का ज्यादा की गई, 50 की। कितने से ज्यादा की बेटा, हमारे तो 500 रुपए थे, तो नीचे 500 हो जाएगा। और percentage निकालने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, 100 का। तो आप बताइए कितनी बार जाएगा, 10 बार, और 10 से जब इसे डिवाइड कर देंगे कितना आएगा, 10%। इसका मतलब उस विक्रेता को कितने परसेंट का लाभ होगा, 10%। यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए क्वेश्चन है अगला, 15%, 15% ऑफ 500। तो आप जानते हैं 15% का मतलब आधा होता है, तो यहां कितना आ जाएगा 250 इक्वल परसेंट, तो हमने कहा एक्स परसेंट बेटा ऑफ कितना, ये लिखा है नहीं लिखा है बेटा। तो आपको सीधा सीधा दिखता है percentage हटाएंगे नीचे क्या आएगा, जीरो आएगा, तो जीरो से ये जीरो काट देंगे बेटा, एक जीरो से ये जीरो काटेंगे, और यदि 25 से हम इसे डिवाइड करेंगे तो कितनी बढ़ जाएगा, 10, तो x की वैल्यू कितनी होगी, 10% बेटा, और यही इसका आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो कहते हैं देखिएगा क्यूब की साइड जो है कितने परसेंट इंक्रीज की जाती है, 50% इंक्रीज की, की जाती है, तो the percentage increase the surface area, तो सरफेस एरिया कितना बढ़ेगा उसका। यदि एक घन की प्रत्येक किनारे को 50% बढ़ा दिया जाए तो उसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने परसेंट का इंक्रीज होगा बेटा। तो आप बताइए, तो आप मैं आपसे कहूं कितना होता है एरिया, एक पृष्ठ, एक पृष्ठ का एरिया कितना होता है, अब क्यूब की सारी साइड इक्वल होती है और बाकी तो कांस्टेंट होता है, तो हम कह सकते हैं ए स्क्वायर होता है। इसका मतलब जो भी इसके साथ आएगा वो कांस्टेंट नंबर होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम कहेंगे साइड कितनी बार बढ़ेगी, दो बार। तो आप बताइए कितने परसेंट बढ़ रहा है, 50%।
तो आप कहेंगे 50 परसेंट की वृद्धि होगी तो इसका रेशियो टू से कितना होगा? थ्री। फिर टू से कितना होगा? थ्री होगा नहीं होगा बेटा? अब टू और टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ फोर हो जाएगा और यहाँ नाइन आ जाएगा। तो आप बताइए कितना बढ़ा है बेटा सरफेस एरिया आपके हिसाब से फाइव और सवाल में कितना है बेटा? देखिए आप फोर और मल्टीप्लाई बाई कितने से? हंड्रेड से। तो आप बताइए इसका कितना आएगा? वन ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका आंसर आ जाएगा। और यही आपसे पूछा था कि इसका सरफेस एरिया कितने परसेंट चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन है फिलिंग द ब्लैंक्स है, वो कहता है इसका कितना परसेंट, तो हम मान लीजिए एक्स परसेंट ऑफ 50 के बराबर कितने का होगा, तो आपको सीधा सीधा दिखता है कितने परसेंट हो जाएगा। 80 परसेंट निकालो 50 का तो कितना हो जाता है 40, तो निकालने की जरूरत नहीं है, सीधा आपका है। यदि मैं 80 परसेंट निकाल दूं ऑफ किसका 50 परसेंट फिफ्टी का, तो वो कितने की वैल्यू हो जाती है 40 के। तो इतना इजी है, कर सकते हैं आप बेटा। छोटे से सवाल है तो जिनमें टाइम लगना चाहिए उनमें लगाना चाहिए। सीधा आपको सीधा दिखता है कि कितना आंसर तो मार देना चाहिए बेटा। जैसे कहता है if 20 percent of the 160 plus 10 percent of the 50 बराबर कितने के बराबर देखिए equal x minus one then then what will be the value of x बेटा। यदि 160 का कितने परसेंट 20 परसेंट, तो आप जानते हैं 160 का 20 परसेंट कितना होता है 32 होता है, प्लस 50 का कितने परसेंट 10 परसेंट, तो जानते हैं आप कितना होता है 5 होता है, और बराबर कितने x माइनस वन के। अब इसकी वैल्यू कितनी है 37 बराबर x माइनस वन, इसको इधर लाएंगे तो कितना होगा 38, और यही आपकी आंसर हो जाएगा। तो आप कहेंगे 38 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए फरमान हैज, देखिए हैज टू द, देखिए sure ten sixty percent marks to the pass, he got 80 marks and fail by 10, देखिए 60 मार्क्स बेटा। What will be, what are the maximum marks बेटा। देखिए फरमान, देखिए फरमान के को पास होने के लिए 60 परसेंट अंकों की जरूरत है, उसने 60 अंक प्राप्त करे और वह 60 अंकों से फेल हो गया, तो अधिकतम अंक कितने थे बेटा। तो आप कहेंगे देखिएगा यदि मैं आपसे कहूं टोटल मार्क्स कितने मान लो हंड्रेड, हंड्रेड में से उसे यदि कितने अंक मिल जाते 60 परसेंट तो पास हो जाता, लेकिन उसके अंक कितने हैं 60, और वह 60 अंकों से फेल हो गया, इसका मतलब 60 और होते पास हो जाता, और पासिंग percentage कितनी है 60 परसेंट, तो आप कह सकते हैं 60 परसेंट बराबर कितने के 120 के, और 60 से इसे काटेंगे तो आप बताओ एक परसेंट का मान कितना होगा 2, और एक का मान 2 होगा तो 100 का कितना होगा बेटा 200, और यही तो आपसे पूछा है टोटल मार्क्स कितने थे, तो 200 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो वो कहता है 50% percent of number is 21 less than 4 by five of that number, find the number. किसी संख्या का 50% उस संख्या के चार बटा पांचवें भाग से कितना कम है, 21 कम है, तो संख्या ज्ञात करिए। किसी संख्या का 50% बेटा, तो हमने कहा कोई नंबर था तो कितना परसेंट मान लिया, 100, 100 का 50% कितना होता है, 50 ही होता है। अब वो कहता है उस संख्या का चार बटा पांच, तो चार बटा पांच कोई बच्चा इसका निकालने में असमर्थ नहीं होना चाहिए। आप बताइए पांच से भाग करेंगे 20 बार 80 आएगा। इसका मतलब देखिए उस संख्या के चार बटा पांच भाग से कितना कम है, 21 कम है, तो इसका मतलब ये कम होगा 21, तो इसमें 21 जोड़ दें तो बराबर बन जाएगा, नहीं बन जाएगा। अब इसको इधर ले आए, आप बताइए तो 21 यहां होगा, 21 बराबर कितने के हो जाएगा, 30%। अब यदि मैं इससे भाग करूं तो कितना आएगा, 7 बराबर 10%, और 100 की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, 70। और आपसे पूछा गया संख्या याद करिए, तो इसका ही आंसर क्या हो जाएगा, 70 हो जाएगा। छोटा सा एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है बेटा। आपसे कहता है 7.98 को 1.9 के परसेंट के रूप में व्यक्त करो बेटा। तो इसका मतलब है 1.9 के परसेंट के रूप में व्यक्त करना है 7.98, और percentage लगाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, 100 का। तो अब बताइए पॉइंट के बाद देखिए कितने अंक हैं, दो, तो नीचे भी दो हो जाएंगे, पॉइंट हट जाएगा। जीरो से जीरो काटिए, और आप जानते हैं इसे कितनी बार काटेंगे, 42, और एक जीरो ये रहा, तो आपका percentage कितना आ जाएगा, 420% बेटा, आपका सीधा सा आंसर हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। x यदि संख्या x और y इस प्रकार है कि देखिएगा the number of x and y are such that x ratio y 4 ratio 5, if x is a more than z by 20% then y will be more than z by बेटा। आपसे क्वेश्चन कहता है संख्या x और y इस प्रकार है कि x और y का अनुपात कितना है, x और y अनुपात कितना है, चार अनुपात पांच। अब उसने एक लाइन और दी है, x y से कितना बड़ा है, x जो है सॉरी x z से 20% अधिक है, x किससे बेटा, z से कितना ज्यादा है, 20%, तो ये 100 होगा, तो ये कितना होना चाहिए 120, दोनों का रेशियो कितना होगा, सिक्स रेशियो फाइव। तो आप मुझे बताइए हमारे हिसाब से एक्स वाई का रेशियो दे रखा था और एक्स और जेड का रेशियो कितना है बताइए, सिक्स रेशियो फाइव के। तो अब मैं कह सकता हूं एक्स की वैल्यू दोनों में सेम होगी, तो सेम होगी। यहां देखिएगा सिक्स और फोर का देखिए एलसीएम कितना होता है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व इसे बना सकते हैं। ट्वेल्व बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई इधर करेंगे और टू से मल्टीप्लाई इधर कर देंगे। तो आप बताइए ऊपर रेशियो कितना बनेगा बेटा आपका, ऊपर रेशियो बन जाएगा एक्स वाई का ट्वेल्व रेशियो ट्वेल्व रेशियो फिफ्टीन और नीचे बन जाएगा आपका बेटा एक्स और जेड का ट्वेल्व रेशियो टेन बेटा। तो हम कह सकते हैं एक्स वाई और जेड अभी एक रेशियो बनाएंगे ट्वेल्व फिफ्टीन और बेटा टेन। और आपसे पूछा गया है जेड से किससे बेटा, जेड से कौन बाई और गुणा हंड्रेड परसेंट। तो आपको पता है कि देखिएगा जेड की वैल्यू आपकी कितनी है, आपकी जेड की वैल्यू है टेन, और जब भी अधिक और कम की बात करेगा तो उन वैल्यू में अंतर होगा, अधिक और कम की, तो इन दोनों की वैल्यू में अंतर कितने का है, तो आप बताइए कितने का अंतर है, फाइव का, तो ऊपर फाइव रख देंगे और गुणा हंड्रेड। आप जानते हैं कितने परसेंट आ जाएगा, फिफ्टी परसेंट। तो यही इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। महेश देखिएगा, Mahesh sold three by four of the stock at gain twenty percent and remaining stock at gain fifteen percent, find the total gain percentage. बेटा महेश ने स्टॉक के तीन बटा चार को, तो कोई स्टॉक था तीन बटा चार भाग उसका, तो तीन बटा चार भाग कितने परसेंट पर बेटा, ट्वेंटी परसेंट। तो मैंने ट्वेंटी परसेंट लिया तो केवल प्रॉफिट लिया है, प्लस शेष, तो चार में से तीन गया तो एक बचा, उसको फिफ्टीन परसेंट पर बेटा। तो यहां भी मैंने जो लिया है वो प्रॉफिट लिया है, तो देखिए थ्री बाई फोर का profit twenty percent, one by four का फिफ्टीन परसेंट, तो टोटल वस्तु बिक चुकी है, पूरा स्टॉक बिक चुका है। तो यदि मैं इसे भाग करूंगा तो कितनी बार जाएगा, पांच और पांच तिया पंद्रह, तो इस पर होने वाला प्रॉफिट है फिफ्टीन परसेंट, और यदि इसे हम भाग करेंगे तो कितना आएगा, थ्री पॉइंट सेवन फाइव। तो यदि दोनों को जोड़ें तो कितना आएगा, अट्ठारह पॉइंट सेवन फाइव। मगर उसने आपको पूरी वैल्यू समथिंग के बतानी है कितने के बराबर होगी, तो अट्ठारह से बड़ा है तो कितने का आएगा बेटा, उन्नीस का। तो यही इसका आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if the length of the side square is increase by ten percent तो व्हाट, देखिए what the percentage change increase area बेटा। किसी वर्ग की भुजा को बीस दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है, लंबाई को दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है, तो उसका क्षेत्रफल कितने परसेंट बढ़ जाएगा। तो आप जानते हैं स्क्वायर क्या होता है, साइड तो स्क्वायर है, इसकी साइड बढ़ा दी जाती है टेन परसेंट। तो आप बताइए स्क्वायर का एरिया कितना होता है, ए स्क्वायर या साइड स्क्वायर? तो आप दस परसेंट बढ़ी तो दस परसेंट दो बार बढ़ेगी, तो दस से कितना हो जाएगा बेटा? ग्यारह। एक बार और बढ़ेगी, दस से कितना हो जाएगा? ग्यारह। तो मैं कह सकता हूं ये पहली वाली और ये देखिएगा ए स्क्वायर ही बना और यहां बाद वाली का बेटा स्क्वायर बनेगा, तो यहां कितना आएगा? हंड्रेड और यहां आएगा वन ट्वेंटी वन बेटा। तो हंड्रेड से जो बढ़े वही तो percentage होता है, तो इक्कीस बढ़ा और इसको हम कह सकते हैं इक्कीस परसेंट, क्योंकि जो भी हंड्रेड से बेटा वैल्यू बढ़ती है वही तो percentage होती है, और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो कहता है the population of the town increase ten percent every year, if the present population of the कितने twenty thousand in the next year will be बेटा। एक कस्बे की जनसंख्या में प्रति वर्ष दस परसेंट की वृद्धि होती है, यदि वर्तमान जनसंख्या यदि बीस हजार है तो अगले वर्ष कितनी होगी? तो आप मुझे बताइए बीस हजार है और दस परसेंट बढ़ेगी तो मैं कह सकता हूं इसका दस परसेंट कितना होगा? दो हजार, देखिए दस परसेंट निकालू मैं इसका तो कितना आएगा बेटा, दो जीरो कट जाएंगे दो हजार। तो इसका मतलब कह सकते हैं कि अगले साल दो हजार बढ़ जाएगी, तो पहले बीस हजार थी दो हजार बढ़ जाएगी, तो वही कितनी हो जाएगी बाईस हजार। तो छोटा सा सवाल अगले वर्ष की पूछिए, एक दो साल की और पूछता तो आगे बढ़ा सकते थे सवाल बेटा। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा सेवेंटी ट्वेंटी, देखिए टू फिफ्टी का seventy percent, twenty seven percent sorry, अब माइनस कितना बेटा point zero two percent of कितना वन थाउजेंड बेटा। तो आप जानते हैं percentage हटेगा, नीचे जीरो आएगा, एक जीरो से इससे काट दीजिए, पांच से काटिए फाइव बार और ये टू बार, तो ऊपर कितना आएगा बेटा वन थर्टी फाइव और डिवाइड बाई टू। अब मैं आपसे कहूं यदि यहां percentage हटाऊंगा दो जीरो तो आएंगे, मगर पॉइंट के भी कितने जीरो आएंगे दो जीरो। यदि आप दो तीन जीरो काटेंगे तो कट जाएंगे, तो इधर क्या वैल्यू बचेगी टू अपॉन टेन माइनस के। अब मैं इसको भाग नहीं करना चाहता, मैं बस पॉइंट से भाग करना चाहता, जीरो से भाग करना चाहता हूं, तो पॉइंट लग जाएगा। और इधर जब हम टू से भाग करेंगे तो कितना आएगा सिक्स, फिर टू देखिएगा सिक्सटीन, सॉरी यहां सेवन आएगा बेटा, क्योंकि सेवन और फिर बेटा फाइव जीरो। अब यदि मैं इसमें से घटाऊं पॉइंट टू और पॉइंट टू पॉइंट ट्वेंटी कह दो, कोई बात एक ही है। तो यदि बताइए पॉइंट, देखिए पॉइंट के बाद फिफ्टी है, पॉइंट के बाद ट्वेंटी है, और दोनों को घटाएंगे तो थर्टी बचेगा, और यही क्या आएगा बेटा sixty seven point three zero बेटा, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं बेटा, आज के लिए इतना ही है, ठीक है।